Hello everyone, this shamshad here. आज हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम है Transistor Amplifier. इससे पहले हम लोगों ने देखा था रेक्टिफायर के टॉपिक को डिटेल में देखा था, जिसमें हम लोगों ने टाइप्स ऑफ रेक्टिफायर पढ़ा था, हाफ वेव, फुल वेव, और उसके बाद हम लोगों ने फुल वेव रेक्टिफायर के भी टाइप्स को पढ़ा था, centre type and bridge type. Okay, तो आज जो हम लोगों का टॉपिक है वो है Amplifier. ये Transistor Amplifier होता क्या है और ये कहाँ काम आता है, हम लोग इसको क्यों पढ़ रहे हैं, इसको डिटेल में जानना ज़रूरी है। ओके, तो वैसे तो ये टॉपिक आपको एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में और ईडीसी में, उसके अलावा बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में ये पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, लेकिन हम लोगों को यहाँ क्योंकि ब्लॉक डायग्राम्स का देखना है कि कैसा ब्लॉक डायग्राम होता है Transistor Amplifier का, तो हम लोगों को थोड़ा बेसिक भी मैं इसको बताते हुए चलूंगा ताकि आपको अगर ऑब्जेक्टिव में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसको आसानी से टिक कर पाएँ कि हाँ इसका आंसर क्या हो सकता है। ओके, आई होप आप लोग इसको इंटरेस्ट लेके, काफ़ी इंटरेस्ट लेके इसको समझेंगे। Let's start it. Okay, Amplifier क्या होता है? Amplifier नाम ही से पता है, ऐसा डिवाइस जो एम्प्लीफिकेशन का काम करता हो। एम्प्लीफिकेशन मीन्स व्हाट? यानी कोई भी अगर हम सिग्नल अप्लाई करें इनपुट में, यानी इसके ट्रांजिस्टर अगर Amplifier है और उसके इनपुट में हम लोग कोई वीक सिग्नल अप्लाई करते हैं, वीक सिग्नल मीन्स व्हाट? जिसका मैग्नीट्यूड कम हो। जैसे हम लोगों ने अप्लाई किया 0.1 वोल्ट, ओके, 0.1 वोल्ट, और हम लोग चाहते हैं कि इसका मैग्नीट्यूड बढ़ के कितना हो जाए, 1 वोल्ट हो जाए, या सपोज 2 वोल्ट में कन्वर्ट हो जाए, यानी ये 0.1 अप्लाई करें इसके इनपुट पर और वो कितने में एम्पलीफाई हो जाए, वो एम्पलीफाई होने के बाद 2 वोल्ट हो जाए। तो इसके लिए क्या है, हम लोगों को कोई ना कोई एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी की जरूरत पड़ेगी, एक डिवाइस की जरूरत पड़ेगी जो इसको एम्पलीफिकेशन का काम करेगा, यानी 0.1 वोल्ट को उठाकर कन्वर्ट करेगा, एम्पलीफाई करेगा किसमें, 2 वोल्ट में। तो इस डिवाइस का नाम है Amplifier. ओके, जिसमें क्या होता है, हम लोग एक लो एम्पलीट्यूड, लो मैग्नीट्यूड सिग्नल को अप्लाई करते हैं as a input, okay, as a input apply करते हैं, और इस सर्किटरी के इनपुट में जब हम लोग लो मैग्नीट्यूड सिग्नल को अप्लाई करते हैं तो वो क्या होता है, हाई मैग्नीट्यूड सिग्नल में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, इस सर्किट का नाम होता है Amplifier circuit. Okay, I hope आपको ये क्लियर समझ में आ गया Amplifier का काम क्या है। Amplifier का काम यह है कि वीक सिग्नल को क्या करना है, उसके मैग्नीट्यूड को बढ़ाकर उसको एम्पलीफाई कर देना है, बस इतना ही काम है। ये जो सिग्नल होता है हम लोग कहते हैं इसको स्मॉल इनपुट सिग्नल, और ये क्या हो गया, लार्ज आउटपुट सिग्नल। यहाँ क्या देख रहे हैं हम लोग, this is called Amplifier circuit gain. Okay, ये फार्मूला जो बीच में दिखाई दे रहा है ये क्या है कि कितना एम्पलीट्यूड को एम्पलीफाई करना है, यानी ऐसा नहीं है कि 0.1 को 2 में कन्वर्ट करेगा सिर्फ ओनली, ये 0.1 को हो सकता है हमको कन्वर्ट करना हो 0.5 वोल्ट में, हो सकता है 0.1 को कन्वर्ट करके हमको लेना हो 0.8 वोल्ट, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट हमको अगर रिक्वायरमेंट होगा तो वो किस पर डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा Amplifier सर्किट का गेन के एडजस्टमेंट में, यानी कि उसका गेन कितना है उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, ये आउटपुट डिसाइड होगा। तो अब ये गेन क्या होता है, किसी भी सर्किट का, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट अगर गेन जहां बात करेंगे तो उसमें उसके साथ कोई ना कोई पैरामीटर ऐड होगा, जैसे वोल्टेज गेन यानी वोल्टेज ऐड है, करंट गेन यानी करंट ऐड है, पावर गेन यानी पावर ऐड है। ओके, तो जैसे अगर मान लीजिए कहेंगे गेन, तो गेन का मतलब होता है आउटपुट बाय इनपुट।
और अगर हम लोगों को निकालना हुआ कि इसका वोल्टेज गेन कितना है तो हम लोग क्या लिखेंगे, output voltage divide by input voltage. और अगर हमको निकालना हुआ करंट गेन, तब क्या करेंगे, output current divide by input current. Power gain होगा तो output power gain input divide by input. तो ये इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, गेन को क्या करेंगे, गेन को कैलकुलेट करेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें गेन कितना हो जाएगा, अगर इसका इनपुट वोल्टेज 0.1 है और आउटपुट वोल्टेज कितना है 0.5 है, तो इसका गेन कितना होगा, तो ये हो जाएगा output voltage divide by input voltage, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा यानी 5। गेन कितना हो जाएगा इस एम्पलीफायर सर्किट का वोल्टेज गेन कितना हो जाएगा 5। ओके, ये वोल्ट कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ भी वोल्ट है, यहाँ भी वोल्ट है, यूनिट कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, सिर्फ लिखाएगा गेन इक्वल टू 5, यानी गेन क्या होता है यूनिटलेस होगा क्योंकि वोल्ट वोल्ट तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा यूनिटलेस क्वांटिटी होगा और जिसका वैल्यू कितना हो जाएगा 5। ओके, तो एम्पलीफायर सर्किट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है कि कोई भी एम्पलीफायर सर्किट हम लोग डिजाइन कर रहे हैं तो हम लोगों को चाहिए कि पहले डिसाइड कर लें कि हम लोगों को आउटपुट क्या चाहिए। ओके, यानी उसका गेन कितना हम लोगों को फिट करना है ताकि जो डिजायर्ड आउटपुट हो वो मिल सके। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम लोग चाहते हैं कि आउटपुट वोल्टेज रिक्वायर्ड कितना है और इनपुट वोल्टेज कितना मिल रहा है, इन दोनों का रेशियो लेकर हम लोग गेन डिसाइड करते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, सर्किट के सारे पैरामीटर को एडजस्ट करते हैं, सारे फिजिकल क्वांटिटी जो उसमें ऐड है, जैसे रेजिस्टर है, कैपेसिटर है, उसके अंदर ट्रांजिस्टर है, उन सारे को क्या करते हैं उसके अकॉर्डिंग ही सिलेक्ट करते हैं। जो जैसा हम लोगों को गेन चाहिए होता उसके अकॉर्डिंग हम लोग सर्किटरी में सारे कंपोनेंट को लगाते हैं। जैसे बीजेटी कौन सा लगेगा, उसका मतलब उसमें इनपुट कैपेसिटर अगर लग रहा है, बाइसिंग कैपेसिटर, तो क्या होगा उसका वैल्यू, रजिस्टर का वैल्यू क्या होगा, ये सारा कुछ किस पे डिपेंड करता है, बेसिकली गेन पे डिपेंड करता है। ओके, तो देखिए यहाँ डेफिनेशन वैसे ही फॉर्मल डेफिनेशन उसी को लिख दिया गया, an amplifier, तो an amplifier is an electronic device circuit which is used to increase the magnitude of the signal applied to its input. यानी जो भी हम इनपुट पे जो भी जिस भी मैग्नीट्यूड का इनपुट सिग्नल हम इसके इनपुट पे अप्लाई करेंगे वो क्या करेगा, उसको इंक्रीज कर देगा उसके मैग्नीट्यूड को, और जो आउटपुट होगा उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, इनपुट, इनपुट के करस्पॉन्डिंग क्या होगा, ज्यादा होगा। तो ऐसा सर्किट को कहते हैं एम्पलीफायर सर्किट। बेसिकली हम लोग बीजेटी जो हम लोग पहले से ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उसमें कॉमन एमिटर एक कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग पढ़ा था। हम लोग तीन तरह का कॉन्फ़िगरेशन पढ़ा था बीजेटी में, common base, common emitter and common collector. तीनों का अलग-अलग हम लोगों ने एप्लीकेशन देखा था कि कॉमन बेस में क्या होता है, कॉमन एमिटर में कैसा उसका एप्लीकेशन होता है और कॉमन कलेक्टर में क्या होता है। तो अभी हम लोग जो बात करेंगे एम्पलीफायर में जो ट्रांजिस्टर यूज किया था, बीजेटी यूज किया था, वो किस कॉन्फ़िगरेशन में यूज किया था, तो वो यूज किया था कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन में। क्यों यूज किया था? क्योंकि कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन का पावर गेन जो होता है वो बहुत हाई होता है। ओके, पावर गेन जो होता है वो बहुत हाई होता है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हमेशा जब भी एम्पलीफायर डिजाइन करते हैं तो कौन सा ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को यूज करते हैं, वो होता है कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को यूज करेंगे। ओके, तो आपसे कोई पूछे why we are using only, only common emitter, why not common collector, common base, why not we are using that? तो आप लोग सिंपली कह सकते हैं due to its high power gain characteristics, क्योंकि इसका पावर गेन बहुत हाई होता है। पावर गेन क्यों हाई होता है? क्योंकि इसका वोल्टेज गेन और करंट गेन दोनों क्या होता है, मॉडरेट होता है। किसका? कॉमन एमिटर का। इसीलिए जब दोनों को मल्टीप्लाई, पावर गेन क्या होता है, power gain is the multiplication of voltage gain, voltage gain and current gain. यही होता है पावर गेन। पावर गेन का मतलब voltage gain multiply by current gain. इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, जब ये भी हाई है ये भी हाई है तो क्या होगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो और ज्यादा हाई हो जाएगा। तो पावर गेन क्या होता है, कॉमन एमीटर का काफ़ी हाई होता है, जिसकी वजह से हम लोग कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करते हैं as a amplifier circuit. Okay, देखिए तो इसका बेसिकली अगर आपको सर्किट डायग्राम ड्रा करने के लिए आ जाए कि draw the circuit diagram of transistor amplifier, तो सिंपली क्या करना है, कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन ट्रांजिस्टर को ड्रा कर देना है। This is called transistor amplifier. Okay, तो इसमें सिंपली आपको पढ़ा है ट्रांजिस्टर में हम लोग बीजेटी जब पढ़ रहे थे उसमें देखा था कॉमन एमीटर क्या होता है। तो एमीटर टर्मिनल को क्या करना है, इनपुट, ये इनपुट टर्मिनल है, ये वाला इनपुट टर्मिनल हो गया और ये वाला क्या हो गया, आउटपुट टर्मिनल हो गया। इनपुट और आउटपुट के बीच में क्या कॉमन है, तो एमीटर टर्मिनल कॉमन है। तो एमीटर टर्मिनल कॉमन है इसलिए इसका नाम है कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन। ओके, यहाँ पे इनपुट सिग्नल अप्लाई करते हैं और यहाँ पे क्या मिलता है हम लोगों को, आउटपुट मिलता है। देखिए हमेशा ये ध्यान दीजिएगा, जो आउटपुट टर्मिनल कनेक्ट होता है कॉमन बेस में हो या कॉमन एमीटर में हो, वो हमेशा कहाँ पे कनेक्टेड है, कलेक्टर के क्रॉस आउटपुट हम लोग ले रहे हैं। ये देखिए क्या है, कलेक्टर टर्मिनल है और कलेक्टर के क्रॉस आउटपुट लिया जा रहा है। यहाँ और यहाँ इन दोनों ग्राउंड, यहाँ से इसको कनेक्ट करते हैं ग्राउंड से और यहाँ पे जो मिलता है वो आउटपुट सिग्नल, यही आपका आउटपुट सिग्नल है। तो हम क्या बात कर रहे हैं कि ये याद रखिएगा कि कलेक्टर टर्मिनल के क्रॉस हम लोग आउटपुट लिखते हैं। अगर हम लोग एमीटर के क्रॉस आउटपुट कनेक्ट कर देंगे ना तो वो कॉन्फ़िगरेशन कहलाएगा कॉमन कलेक्टर, ना कि कॉमन एमीटर। आगे हम लोग चलेंगे पढ़ने के लिए, आएगा एमीटर फॉलोअर के बारे में हम लोगों को पढ़ना है अभी आगे इसी, इसी सेक्शन में। तो वहां पे हम लोग देखेंगे कि एमीटर फॉलोअर किसको कहते हैं, तो कॉमन कलेक्टर को ही एमीटर फॉलोअर कहते हैं। और वो क्यों कहलाता है, क्योंकि हम लोग वहां पे जो आउटपुट लेते हैं ना वो दिखने में सेम लगेगा कॉमन एमीटर की तरह, लेकिन आउटपुट यहाँ क्या लेना है, कलेक्टर टर्मिनल से ले रहे हैं, वहां हम लोग आउटपुट लेंगे एमीटर टर्मिनल के क्रॉस। ओके, तो चलिए बेसिक बात और कर लें इसमें कि Transistor Amplifier जो हम लोग ड्रा कर रहे हैं कॉमन एमीटर के फॉर्म में, उसमें क्या-क्या मेन कंपोनेंट होता है और कैसे ये वर्क करता है एज एन एम्पलीफायर। तो सिंपली हम बात करें तो ये देखिए ये क्या है, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है। क्यों एनपीएन दिखाई दे रहा है कि ये एमीटर टर्मिनल का जो एरो है वो बाहर की तरफ है, तो ये क्या है, एनपीएन ट्रांजिस्टर है। इसमें तीन टर्मिनल है, बेस, एमीटर एंड कलेक्टर। तो हमेशा बेस पे क्या होता है, बेस के अक्रॉस हम लोग इनपुट अप्लाई करते हैं और कलेक्टर टर्मिनल और ग्राउंड के बीच में क्या करते हैं, आउटपुट यहाँ पे लेते हैं। ये क्या है, ये बाइसिंग कौन सा है, तो ये वोल्टेज डिवाइडर बाइस है, क्योंकि बाइसिंग हम लोग भी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर में कि ट्रांजिस्टर का जो चैप्टर मैंने पढ़ाया था और जो, जो लेक्चर रिकॉर्ड किया उसमें एक चैप्टर बताया है बाइसिंग के ऊपर और एक चैप्टर बताया है ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर। तो आप लोग वो लेक्चर अगर देखें तो आपको ये समझ में आ गया होगा देखकर कि ये कौन सा बाइसिंग है। तो ये है वोल्टेज डिवाइडर बाइस। ओके, यहाँ पे इनपुट हम लोग अप्लाई कर रहे हैं और इनपुट में क्या है, एक देखिए कैपेसिटर लगा हुआ है। ओके, ये क्या है, आपको सिंपली कह सकते हैं ये डीसी को ब्लॉक करता है, यानी जो भी इनपुट सिग्नल यहाँ पे आएगा उसमें मान लीजिए अगर डीसी मिक्स होगा तो कैपेसिटर क्या होता है, डीसी को ब्लॉक कर देता है और एसी को क्या कर देता है, पास कर देता है। तो जो भी डीसी होगा वो उसको क्या कर देगा, ये ब्लॉक कर देगा और एसी, एसी इनपुट सिग्नल को क्या करेगा, इसके बेस पे अप्लाई करेगा। ओके, वैसे ही यहाँ पे देख रहे हैं ये है आउटपुट कैपेसिटर, इसको कहते हैं बाईपास कैपेसिटर। इसका नाम है इनपुट कैपेसिटर या ब्लॉकिंग कैपेसिटर, ये है आउटपुट कैपेसिटर या bypass capacitor. This is called load resistance which is connected across the, across what? Across the collector terminal. Okay, जो हम लोग इनपुट यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं उसका एम्पलीट्यूड क्या देख रहे हैं, यहाँ पे एम्पलीट्यूड देख रहे हैं यानी मैग्नीट्यूड देख रहे हैं बहुत कम है, और यहाँ देखिए ये जो आउटपुट आ रहा है वो हाई है। एक और चीज हम लोग देख रहे हैं क्या कि यहाँ जो इनपुट अप्लाई कर रहे हैं वो क्या हो रहा है, देखिए पहले जीरो से स्टार्ट होकर निगेटिव में जा रहा है और then after क्या होता है पॉजिटिव में जा रहा है, यानी फर्स्ट हाफ क्या है निगेटिव में है और सेकंड हाफ क्या है पॉजिटिव है, जबकि आउटपुट क्या है इसका उल्टा है, पहला पॉजिटिव दूसरा निगेटिव। ऐसा क्यों? क्योंकि ये Transistor Amplifier जो होता है वो 180 डिग्री का फेज शिफ्ट भी प्रोवाइड करता है, यानी 180 डिग्री का फेज शिफ्ट भी प्रोवाइड कर रहा है, यानी कोई भी सिग्नल आप अप्लाई कीजिएगा तो वो क्या करेगा उसको 180 डिग्री से शिफ्ट कर देगा। तो 180 डिग्री से जब आप इसको शिफ्ट कीजिएगा तो ये वाला ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। मालूम है ना रोटेशन कि 90 डिग्री से शिफ्ट करेंगे तब क्या होगा, 180 से करेंगे तब क्या होगा। 90 का मतलब क्या होगा, इतना शिफ्टिंग यहाँ से यहाँ तक, 180 का मतलब पूरा कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक शिफ्टिंग, यानी ये अगर निगेटिव में है तो ये क्या हो जाएगा शिफ्ट होकर पॉजिटिव में चला जाएगा। ये क्लियर आप लोगों को मेरे ख्याल से जब आप लोग शिफ्टिंग पढ़ा होगा फेज शिफ्ट तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो फेज शिफ्ट को ध्यान से पढ़िएगा एनालॉग में, वहां आपको बताया जाएगा। जैसे देखिए फेज शिफ्ट का मतलब क्या हो रहा है, ये सिग्नल चल रहा है आगे बढ़ रहा है, ओके। जब कहेंगे कि ये 90 डिग्री लीड हो गया, सपोज 90 डिग्री लीड, 90 डिग्री लीड का मतलब क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक का जो सिग्नल है वो आगे बढ़ गया और कहाँ आ गया, इसको हम लोग थोड़ा सा पीछे ड्रा कर लें, ओके, तो दिखा सकते हैं क्या हो जाएगा ये। तो ये जब 90 डिग्री लीड हो जाएगा तो कैसा हो जाएगा ये, ये वाला पोर्शन यहाँ आ जाएगा ऐसे, यानी इतना पोर्शन जो 90 डिग्री है ये, ये यहाँ से आगे बढ़ जाएगा, ये बढ़ गया इतना, ये लीड हो गया। लैग कहेंगे 90 डिग्री लैग कहेंगे तो ये पीछे चला जाएगा, ओके। तो लीड का मतलब ये आगे 90 डिग्री क्या हो गया, शिफ्ट हो गया, आगे शिफ्ट हो गया। अब आगे हम बात करें 180 डिग्री शिफ्टिंग, 180 डिग्री का मतलब क्या है, यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक ये क्या हो जाएगा, आगे हो जाएगा। तो अभी इनपुट सिग्नल आपको कैसा दिखाई दे रहा है, यहाँ से यहाँ पॉजिटिव हाफ में, जैसे ही ये 180 शिफ्ट हो जाएगा तो अब क्या हो जाएगा, अब ये यहाँ से यहाँ शुरू होगा, होगा ना, यानी उल्टा हो जाएगा। सिंपली आप जानते हैं ना कि 180 डिग्री कोई भी चीज tan 90 जैसे होता है कि tan 180 plus theta, cos 180 plus theta, means that क्या, जैसे ही आप 180 डिग्री का शिफ्टिंग लेते हैं तो वो क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। 180 डिग्री का मतलब क्या होता है, रिवर्स। एक्सिस है जीरो से 180 यहाँ होता है, 180 से 360 यहाँ होता है। जैसे ही किसी भी चीज को 180 शिफ्टिंग कहेंगे तो यानी पॉजिटिव हाफ से शिफ्ट होकर निगेटिव में चला जाता है। जब निगेटिव में रहेगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में शिफ्ट कर जाएगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये सब आप लोग पहले से हो सकता है एनालॉग में पढ़े होंगे, पर फिर भी मैंने रिवीजन के लिए आपको बता दिया। तो याद रखिएगा कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन जब हम लोग देखते हैं तो वो किसकी तरह यूज होता है, वो यूज होता है एज एन Amplifier। उसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है, तो इसमें प्रॉपर्टीज ये होता है कि जो भी इनपुट सिग्नल में जो भी आप सिग्नल अप्लाई करेंगे, सबसे पहला ये क्या करेगा, इसको एम्पलीफाई करेगा, इसके मैग्नीट्यूड को बढ़ाकर क्या कर देगा, अगर लो मैग्नीट्यूड का सिग्नल है तो उसको हाई मैग्नीट्यूड सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा, साथ में 180 डिग्री का फेज शिफ्ट भी प्रोवाइड करेगा, यानी जो भी सिग्नल आप अप्लाई करेंगे उसको 180 डिग्री से शिफ्ट करके आउटपुट में आपको देगा। इसमें क्या क्या लगा होता है, इसमें आपको बाइसिंग सर्किट के लिए क्या लगा होता है, वोल्टेज डिवाइडर बाइसिंग सर्किट लगा रहता है। साथ में इनपुट में क्या होता है, एक इनपुट कैपेसिटर लगा होता है जिसको कहते हैं ब्लॉकिंग कैपेसिटर या डीसी ब्लॉकिंग कैपेसिटर, ठीक है। आउटपुट में एक कैपेसिटर लगा होता है जिसको हम लोग कहते हैं बाईपास कैपेसिटर।
ओके, आई होप आपको ये Transistor Amplifier क्लियर हो गया होगा। आपको अगर ब्लॉक डायग्राम इसका आपको क्वेश्चन में अगर आया draw the transistor amplifier configuration circuit या फिर ड्रा द Transistor Amplifier, तो आप इसको ड्रा कर सकते हैं, या पूरा लिखा रहता है draw the common emitter transistor amplifier, तब आप इसको ड्रा कर सकते हैं। ओके, देखिए यही मैंने इसमें आगे बढ़ के क्या किया है, ये तो था एक सिंगल Transistor Amplifier. अब क्या होता है, कभी-कभी मैंने अभी क्या बताया आपको कि सपोज मुझे मान लीजिए इनपुट वोल्टेज जो है वो 0.1 वोल्ट है और हम इसको एम्पलीफाई करके लाना चाहते हैं, क्या 1 वोल्ट लाना चाहते हैं, या फिर हम 0.8, 0.5 कुछ इस तरह से लाना चाहते हैं। तो एक ट्रांजिस्टर का गेन हम लोग इस तरह से एडजस्ट करते हैं कि इसका इनपुट 0.1 अगर आए तो उसको वो एम्पलीफाई करके कन्वर्ट कर दे 1 वोल्ट में। ओके, यानी 10 टाइम्स गेन क्या होगा, 10 टाइम्स। लेकिन गेन को हम लोग बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि 500 टाइम्स गेन कर दें, ऐसा नहीं है। मैक्सिमम 50 ही दिखाई देगा आपको थियोरेटिकल, जब भी आप न्यूमेरिकल वगैरह सॉल्व करेंगे तो गेन जो दिखाई देगा 50 से ज़्यादा नहीं दिखाई देगा। ओके, मैक्सिमम 50 दिखाई देगा, ऐसे ज़्यादा हो सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो अगर हम लोगों को कोई इनपुट सिग्नल हो, जैसे कि आप सेंसर देखा है आप लोगों ने, सेंसर क्या होता है, मैंने बताया था कि एक, अम, शायद मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था आईओटी के ऊपर, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा होगा तो उसमें आपको पता होगा सेंसर क्या होता है। ऐसा इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो क्या करता है, नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट करता है। मतलब कि आप जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ खींच रहे हैं और जैसे सिंपल समझते हैं विंड, विंड एनर्जी को, जो विंड टर्बाइन देखा है, टर्बाइन जो हवा चक, पवन चक्की जिसको कहते हैं, वहाँ क्या होता है, due to the wind motion of wind, यानी कि हवा के मोशन के साथ साथ क्या होता है, ये पवन चक्की रोटेट होता है और रोटेट होने के बाद क्या होता है, आपको जो आउटपुट सिग्नल देता है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल होता है, होता है। जबकि विंड क्या है आपका नॉन इलेक्ट्रिकल सिग्नल है। तो ये इस चीज को सेंसिंग करना, सेंसिंग करने का मतलब क्या है, कोई भी मूवमेंट को सेंस करना, जैसे लाइट सेंसर, जैसे मैंने बताया आपको मोबाइल देखिए, आपका अपना सब मोबाइल जो आप लोग सब यूज कर रहे हैं तो उसमें एक सेंसर लगा हुआ है जिसको कहते हैं लाइट सेंसर। लाइट सेंसर का क्या काम है कि जैसे ही आप अंधेरा में जाते हैं ना, तो आपका मोबाइल का लाइट जो है, फ्लैश लाइट जो मोबाइल के स्क्रीन का जो लाइट है वो कम होने लगता है, ब्राइटनेस कम होता है, क्योंकि आंख पे आपको जोर ना पड़े। और जैसे ही आप सनलाइट में जाते हैं तो वहां पे क्या है, आपका मोबाइल का ब्राइटनेस बढ़ने लगता है, ताकि आप साफ-साफ मोबाइल के सारे कंटेंट को देख पाएँ, एप्लीकेशन वगैरह को देख पाएँ। क्योंकि ऐसा होगा कि अगर मान लीजिए आपका अंधेरा में जाने के बाद बहुत ज़्यादा लाइट हाई रहेगा तो आपका आंख क्या हो सकता है, खराब हो सकता है। तो वहाँ पे लाइट सेंसर लगा हुआ है। उसके अलावा क्या है, आपके मोबाइल के अंदर देखिएगा कि एक मोशन डिटेक्टर सेंसर लगा हुआ है। जैसे कि आप मोबाइल को अगर दो मोबाइल को कोलाइड करते हैं, टकराते हैं, तो टकराने के बाद क्या होता है, कभी-कभी फाइल ट्रांसफर का देखा होगा ऑप्शन आता है, बम्प करना जिसको कहते हैं, मतलब दो मोबाइल को आपस में लिया और टकरा दिया, अच्छा ठीक है, जब टकराते हैं तो क्या होता है, इसका फाइल उसमें ट्रांसफर हो सकता है, तो मोशन सेंसर लगा हुआ है उसमें। जैसे आप लोग देखें मॉल में गए तो मॉल में गए तो वहाँ क्या देखा कि जैसे ही गेट पे गए तो गेट खुलने लगता है अपने से, ऑटोमेटिक खुलने लगता है, कोई है नहीं लेकिन अपने से खुल जाता है। फिर जैसे ही अंदर चलेंगे गेट बंद हो गया। तो ये क्या है, वहां पे आपका मोशन सेंसर लगा हुआ है कि आपके मोशन को डिटेक्ट करता है कि आप अंदर जैसे ही चल के गए तो आप जैसे ही मोशन किए तो वो मोशन को डिटेक्ट करके गेट ओपन हो गया, और जैसे ही आप अंदर चले गए तो फिर गेट बंद हो गया। तो ये कहलाता है सेंसर। तो इसी तरह से जो भी सेंसर में जो इनपुट सिग्नल मिलता है वो बहुत ही बहुत ही क्या होता है, स्मॉल होता है, यानी कितना होता है माइक्रो वोल्ट में या मिली वोल्ट में। जैसे मैं बात करूं 1 मिली वोल्ट, ये बहुत छोटा हो गया।
या फिर बोले 0.1 मिली वोल्ट और इसको कन्वर्ट करना है हमको 2 वोल्ट में। तो क्या ये पॉसिबल है कि इतना छोटा वोल्टेज 0.1 मिली वोल्ट का मतलब समझे कितना? 0.1 point into ten to the power minus three volt इतना कम। ओके यानी अगर वोल्ट में हम इसको लिखना चाहें तो लिखेंगे 0.0001 वोल्ट इतना छोटा वोल्टेज है। और इसको हम लोग कन्वर्ट करना चाहते हैं 2 वोल्ट में। तो क्या यह पॉसिबल है कि एक Transistor Amplifier को लेकर हम इसके इनपुट में डायरेक्ट अप्लाई करें 0.0001 वोल्ट और ये कन्वर्ट होकर हमको आउटपुट में दे दे 2 वोल्ट ये पॉसिबल है? तो नहीं पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि इसका गेन का एक लिमिटेशन होता है कि जहाँ तक हम इंक्रीज करना चाहें, यानी मैक्सिमम कितना गेन हम लोग इससे अचीव कर सकते हैं एक ट्रांजिस्टर से, वो क्या होता है? एक लिमिटेशन में होता है। तो इसके लिए क्या है कि हमको ये डिजायर्ड आउटपुट नहीं मिल पाएगा एक ट्रांजिस्टर से। तो हम लोग क्या करते हैं इस कंडीशन में कि जब हम लोगों को एक ट्रांजिस्टर का गेन सफिशिएंट नहीं है डिजायर्ड आउटपुट के लिए, जो आउटपुट हमको चाहिए उस आउटपुट के लिए हम लोगों को क्या सफिशिएंट नहीं होता है, तब हम लोग क्या करते हैं, एक से ज़्यादा ट्रांजिस्टर को यूज़ करते हैं। मतलब एक ट्रांजिस्टर का आउटपुट लिया और दूसरे ट्रांजिस्टर के इनपुट में ले आया कनेक्ट कर दिया, और फिर दूसरे ट्रांजिस्टर का इनपुट लेंगे, तीसरे ट्रांजिस्टर के आउट, दूसरे ट्रांजिस्टर का आउटपुट लेंगे, तीसरे ट्रांजिस्टर के इनपुट में ले आया कनेक्ट कर देंगे। इस तरह से क्या होगा, यहाँ पे जो आउटपुट आएगा वो कुछ ना कुछ एम्पलीफाइड आउटपुट होगा यहाँ इस तरह का। फिर ये जब इस दूसरे के इनपुट में अप्लाई होगा तो फिर इसका एम्पलीफिकेशन होगा, फिर तीसरे के जब इनपुट में वो अप्लाई होगा तो फिर उसका एम्पलीफिकेशन होगा, यानी बार बार एम्पलीफिकेशन होकर जो हम लोग को डिजायर्ड आउटपुट होगा वो मिल जाएगा। यानी 0.001 अगर आप अप्लाई कीजिएगा तो पहला ट्रांजिस्टर से जब ये पास होगा, मान लीजिए ये कन्वर्ट हो गया किसमें, 0.001 में कन्वर्ट हो गया। अभी क्या था, पहले क्या था, 0.0001, चार जीरो था, एक वन, अब कन्वर्ट हो गया 0.001 में। अगला फिर जब ट्रांजिस्टर के ये इनपुट में अप्लाई होगा तो फिर ये कन्वर्ट हो जाएगा 0.1 वोल्ट में मान लीजिए। उसके बाद फिर ये कन्वर्ट होगा 1 वोल्ट में, और उसके बाद क्या कर सकते हैं, 2 वोल्ट आसानी से लेते हैं। यानी एक स्टेज, पहला स्टेज, पहला ट्रांजिस्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी चार ट्रांजिस्टर लगाने के बाद हम लोग ये आउटपुट अचीव कर लेंगे। ओके, तो ये कॉन्फ़िगरेशन कहलाता है Multistage transistor Amplifier कहलाता है। इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन क्या कहलाता है, Multi stage transistor amplifier circuit. देखिए ये मल्टी स्टेज यहाँ पे दिखाया जा रहा है आपको एग्जांपल के लिए, ये कैसा Multistage transistor Amplifier यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ दिख रहा है कि दो ट्रांजिस्टर जो कि कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन फॉर्म में है, ये भी कॉमन एमिटर है और ये भी कॉमन एमिटर है, है दोनों। इसके इनपुट को क्या, यहाँ पे क्या, पहला क्या है, जो हम लोगों को वीक इनपुट सिग्नल है वो हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ये क्या होगा, ये एम्पलीफाइड होकर यहाँ पे आउटपुट आएगा। मान लीजिए ये आउटपुट क्या होगा, इस तरह से आउटपुट आएगा, हाई एम्पलीफाइड सिग्नल। ओके, इस आउटपुट को हम लोग ले आके फिर नेक्स्ट ट्रांजिस्टर के इनपुट में अप्लाई किया और यहाँ पे जो हम लोग का डिजायर्ड आउटपुट जो हम लोगों को चाहिए था आउटपुट, वो आउटपुट आ गया। ओके, तो ये डिजायर्ड आउटपुट था। तो यहाँ दो स्टेज ये कहलाएगा two stage direct coupled transistor amplifier. Direct coupled क्यों हो गया, यानी ये दो ट्रांजिस्टर को हम लोग जो जोड़े हुए हैं वो क्या है, बीच में किसी तरह का कोई कंपोनेंट नहीं लगा हुआ, ना ही कैपेसिटर लगा हुआ है, ना ही Transformer लगा हुआ है, ना ही कोई और कंपोनेंट लगा हुआ है। ये डायरेक्ट इसके आउटपुट को लिया और इसके इनपुट में ले आया, कनेक्ट कर दिया। तो इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन जो कहलाता है वो किस, किस क्या नाम कहलाता है उसका? उसका नाम कहलाता है टू स्टेज। टू स्टेज क्यों? क्योंकि यहाँ दो ट्रांजिस्टर कनेक्ट है। Two stage direct couple, direct couple क्यों? क्योंकि बीच में कपलिंग करने के लिए, इन दोनों को जोड़ने के लिए कोई भी कंपोनेंट को इस्तेमाल नहीं किया गया, डायरेक्ट कपलिंग किया गया, इसीलिए इसका नाम है two stage direct coupled amplifier. Okay, अगर हम लोग कपलिंग के लिए कैपेसिटर यूज करते हैं, यानी दो ट्रांजिस्टर है उसके बीच में कपलिंग करने के लिए, इसके आउटपुट को इसके इनपुट से कनेक्ट करने के लिए बीच में अगर कैपेसिटर लगाए हुए हैं, तो इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन कहलाएगा टू स्टेज कैपेसिटर रेजिस्टर, यानी रेजिस्टर और कैपेसिटर मिलकर क्या कर रहा है, कपल कर रहे हैं। यहाँ देखिए, यहाँ रेजिस्टर यहाँ कैपेसिटर मिलकर क्या कर रहा है, कपल कर रहा है। तो इसका नाम होता है कैपेसिटर कपलिंग या फिर रेजिस्टर कैपेसिटर कपलिंग, किसके लिए, टू स्टेज के लिए। तो ये कहलाएगा two stage resistor capacitor couple transistor amplifier. Okay, इसका नाम क्या होगा, two stage resistance capacitance coupled. Transformer है कि नहीं है? नहीं है इसमें, तो इसका कहलाएगा resistance capacitance coupled transistor amplifier. Okay, direct इसका नाम ये सब किसमें है, ये है मल्टी स्टेज जो टॉपिक है मल्टी स्टेज Transistor Amplifier, इसी का एक टाइप्स है जिसमें कनेक्ट है रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस। इसमें क्या था, डायरेक्ट कपलिंग, इसमें इस रेजिस्टेंस को नहीं, ये कहते हैं रेजिस्टेंस कपलिंग भी कह सकते हैं या फिर डायरेक्ट कपल भी कह सकते हैं। इसका दूसरा नाम ये भी है कि two stage resistor coupled, only resistor is there, सिर्फ रेजिस्टर से कपल्ड है। ओके, लेकिन अगर बीच में कैपेसिटर लगा हुआ है तो इसका नाम हो जाएगा resistance capacitance coupled transistor amplifier. और स्टेज कितना है, टू स्टेज है। अगर तीन स्टेज होता तो क्या लिखते हैं, लिखते हैं three stage, three stage resistance capacitance coupled amplifier. Okay, four होता तो फोर लिख देते हैं। और ये सारा टाइप्स किसका है, ये पहला टाइप्स हो गया डायरेक्ट कपलिंग, ये हो गया दूसरा टाइप रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस कपलिंग, और ये हो गया तीसरा टाइप जिसको कहते हैं Transformer coupled amplifier. तो देखिए यहाँ पे जो आउटपुट है किससे कनेक्टेड है, यानी पहले स्टेज का जो आउटपुट है उसमें यहाँ पे Transformer लगाया गया, कपलिंग Transformer, और उसके आउटपुट को ले जाके फिर नेक्स्ट ट्रांजिस्टर के इनपुट में कनेक्ट किया गया। तो यहाँ पे जो कपलिंग हो रहा है, यानी दो ट्रांजिस्टर को, दो Transistor Amplifier को हम लोग जो कपल कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, कपलिंग का मतलब क्या हुआ, जोड़ना, तो जोड़ रहे हैं वो किसके थ्रू जोड़ रहे हैं, Transformer के थ्रू जोड़ रहे हैं, तो इसका नाम होता है Transformer coupled amplifier. Okay, I hope आपको ये Transistor Amplifier का तीनों टाइप समझ में आ गया। पहला तो बेसिक Transistor Amplifier होता है, जो जानते हैं कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन को कहते हैं हम लोग बेसिक Transistor Amplifier. जब हम लोगों को एक ट्रांजिस्टर का गेन क्या होता है, सफिशिएंट नहीं होता है डिजायर्ड आउटपुट लेने के लिए, तो हम लोग क्या करते हैं, दो या तीन ट्रांजिस्टर को एक साथ कपल करते हैं। इस तरह से कपल करते हैं कि बीच में क्या है, अलग-अलग कंपोनेंट को यूज करते हैं, या तो डायरेक्ट कपलिंग करते हैं जिसको रेजिस्टर कपलिंग कहते हैं, या फिर कैपेसिटर लगाया करते हैं जिसको कहते हैं रेजिस्टर का कैपेसिटर, या फिर Transformer लगाया कपलिंग करते हैं। तो इन तीनों के बेसिस पे तीन तरह का हम लोगों को Multistage Transistor Amplifier मिलता है। ओके, कौन कौन, direct coupled multi stage transistor amplifier, उसके अलावा resistor capacitor multi stage amplifier, और तीसरा क्या होता है, Transformer coupled multi stage transistor amplifier. Okay, I hope आपको ये तीनों चीज क्लियरली समझ में आ गया हो कि इसमें क्या-क्या चीज हो रहा है और क्या-क्या चीज हम लोगों ने इसमें यूज किया है।
नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे पुश पुल Amplifier के साथ कि ये क्या होता है, different types of different types of Amplifier के में हम लोग और मिलेंगे आगे कौन कौन सा Amplifier है जो हमारे रियल लाइफ में यूज होता है और जिसका क्या क्या एप्लीकेशन है हमारे रियल लाइफ में, उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। आज के लेक्चर में बस इतना ही। I hope आपका आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.